हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम satyam chauhan। तो आज हम बात करने वाले हैं force and pressure के बारे में। तो चलिए देखते हैं force है क्या। तो यार जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये जो ऑब्जेक्ट है ये यहाँ से यहाँ पर आ गया। कैसे आया? इस बर्ड ने इसको Push किया, यानी कि धक्का देके यहाँ पर कर दिया, ठीक है। अब अपने नेक्स्ट इमेज में हम लोग देख पा रहे हैं कि जो अपना ऑब्जेक्ट है ये यहाँ पे था और इस बर्ड ने इसको पुल करके यानी खींच के यहाँ पे कर दिया, ठीक है। तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये यहाँ से यहाँ कैसे आया? force की वजह से आया, ठीक है ना। तो force is nothing but the push and pull of any object is called force, ठीक है। तो force को हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे? A force is a push or a pull or both is called force, ठीक है ना। यानी कि पुल या फिर Push, ठीक है ना, वही अपना force होता है, ठीक है। यानी कि किस चीज़ को धक्का देना या फिर खींचना अपना force कहलाता है, ठीक है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि आखिर force कैसे और कब अप्लाई होगा, ठीक है। Force are due to an interaction, यानी कि जब दो ऑब्जेक्ट के बीच में interaction होगा, ठीक है ना, तभी जो अपना force है वो प्ले में आता है, यानी कि वो वर्क करता है, ठीक है। At least two object must interact for a force come into play, यानी कि किसी भी force को अप्लाई होने के लिए कम से कम दो ऑब्जेक्ट के बीच interaction होना चाहिए। जैसे कि अगर हम बात करें यहाँ पे बर्ड एंड यहाँ पे बॉक्स के बारे में, तो ये जो बर्ड है इसको जब Push करेगी तो ये छोटा हो जाएगा, ठीक है। छोटा हुआ, कैसे हुआ? क्योंकि इसके हैंड से यहाँ पे बॉक्स में interaction हुआ, ठीक है, इसके बीच में interaction हुआ तो force अप्लाई हुआ। अगर यही हम बात करें इस बर्ड के हैंड को हटा दे और इसको दोनों को दूर कर दे, ठीक है, तो क्या इसके बीच force अप्लाई होगा? नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं एक्सप्लोरिंग force के बारे में। तो एक्सप्लोरिंग force का मीन्स हम लोग किस डायरेक्शन से force अप्लाई कर रहे हैं और ऑब्जेक्ट है किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, या फिर जो ऑब्जेक्ट है वो अपोजिट डायरेक्शन में force लगाने की वजह से मूव नहीं कर रहा है, तो ये क्यों नहीं कर रहा है इसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे दो पर्सन ए एंड बी इसके ऊपर force लगा रहा है, ठीक है ना। ए का force कुछ और लग रहा है और बी का force कुछ और लग रहा है, तो यहाँ पे जो अपना ऑब्जेक्ट है ये अपने लेफ्ट हैंड साइड की ओर मूव करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर पूछा जाए कि जो अपना ऑब्जेक्ट है इस पे नेट force कितना लग रहा है, यानी कि कुल मिला के इस पे force कितना अप्लाई हो रहा है, तो ए जितना force लगा रहा है और बी जितना force लगा रहा है इसको ऐड कर देंगे तो अपना नेट force निकल के आ जाता है, यानी कि टोटल force इस पे कितना अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो अपने नेक्स्ट कंडीशन को देख लेते हैं। तो अपना नेक्स्ट कंडीशन क्या है, ये जो अपना ऑब्जेक्ट है इस पे दोनों ही साइड से जो अपना पर्सन ए है एंड जो अपना पर्सन बी है ये अपोजिट डायरेक्शन में force लगा रहा है, ठीक है। तो अपना जो ए है वो राइट हैंड साइड की ओर force लगा रहा है और जो अपना बी है ये लेफ्ट हैंड साइड की ओर force लगा रहा है, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, अगर मान लीजिए ए जो है ये फाइव न्यूटन का force लगा रहा है और बी जो है ये भी फाइव न्यूटन का force लगा रहा है, यानी कि दोनों इक्वल जो force लगा रहा है वो इक्वल है, तो इस पे नेट force कितना होगा, जीरो होगा, ठीक है, क्योंकि दोनों का force मिलके यहाँ पे न्यूट्रल हो जाएगा अपोजिट डायरेक्शन में अगर force लगता है तो। किस वजह से हो रहा है, क्योंकि इस जो ऑब्जेक्ट है इस पे अपोजिट साइड से इक्वल force लगाया जा रहा है, यानी कि पर्सन ए जो अपना राइट हैंड साइड की ओर force लगा रहा है और जो अपना पर्सन बी है ये लेफ्ट हैंड साइड की ओर force लगा रहा है, और ये जो force लगा रहा है ये दोनों इक्वल मात्रा में है, इसलिए यहाँ पे जो नेट force लगेगा वो जीरो लगेगा, यानी कि टोटल force कितना होगा, जीरो। इसमें नो चेंजेस हमको देखने को मिलेंगे, ठीक है। नो चेंजेस मीन्स इस ऑब्जेक्ट में कोई भी मोशन नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं। तो अपना नेक्स्ट टॉपिक है फार्मूला ऑफ force, यानी कि force के कुछ फार्मूले उसे देखते हैं। तो अपना फॉर्मूला क्या है force का, अगर force हमको फाइंड करना है तो कैसे फाइंड करेंगे, तो force का फॉर्मूला होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी कि जो अपना मास है एंड जो अपना एक्सेलरेशन है इसको इंटू कर देंगे तो अपना force है वो निकल के आ जाएगा। साथ ही साथ अपना जो force है इसका यूनिट होता है न्यूटन, यानी कि न्यूटन में इसको मेजर किया जाता है और इसका जो सिंबल होता है वो कैपिटल एन होता है, ठीक है। तो चलिए अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं। तो अपना नेक्स्ट टॉपिक है इफेक्ट ऑफ force, यानी कि force के कारण हम लोग को कौन कौन से इफेक्ट देखने को मिलेंगे। तो इफेक्ट क्या है, it can change the state of rest और मोशन ऑफ द बॉडी, यानी कि किसी भी बॉडी को अगर वो मोशन में है तो उसे रेस्ट में ला सकता है और किसी भी रेस्ट बॉडी को मोशन में ला सकता है, ठीक है ना। यानी कि कोई चीज़ अगर स्थिर है तो उसको हम लोग क्या करते हैं, उसको धक्का दे के उसको मोशन में ला सकते हैं। और ऐसे अगर कोई चीज़ मोशन में यानी कि आ रहा है तो हम लोग उसे force अप्लाई करके उसे रोक सकते हैं, ठीक है। तो ये अपना पहला इफेक्ट हो गया। दूसरा इफेक्ट क्या हो जाएगा, उसका जो शेप है उसमें हम लोग चेंजेस ला सकते हैं। जो अपना force है इसको अप्लाई करके हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट के शेप में चेंजेस ला सकते हैं, ठीक है। तो हमने देख लिया कि force and effect of force क्या होते हैं। अब बात कर लेते हैं टाइप ऑफ forces, यानी कि force के कितने प्रकार होते हैं। तो there are two types of force, contact force and non contact force. बात करते हैं कंटेक्ट force के बारे में। Force experience by bodies when they are in physical contact with each other. जो force जब दो ऑब्जेक्ट फिजिकल कंटेक्ट में होते हैं तब अप्लाई होता है तो उसे हम लोग बोलते हैं कंटेक्ट force. इसके एग्जाम्पल में हो जाएंगे अपना muscular force and friction force, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें, अगर हम पेन से किसी कॉपी पे लिख रहे हैं तो उस पर कौन सा force अप्लाई हो रहा है, तो वहाँ पे हो रहा है कंटेक्ट force, ठीक है, क्योंकि हम लोग उसको पेज के कंटेक्ट में लाके लिख रहे हैं तो उसे हम लोग बोलेंगे कंटेक्ट force, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं नॉन कंटेक्ट force के बारे में। Force experienced by bodies when it they are not in physical contact with each other, यानी कि ऐसा force जो एक्सपीरियंस किया जाता है विदाउट फिजिकल टच में, यानी कि जब दो ऑब्जेक्ट फिजिकल कंटेक्ट में ना हो फिर भी उनके बीच में force अप्लाई हो तो उसे हम लोग बोलते हैं नॉन कंटेक्ट force. इसके एग्जांपल में हम लोग ले सकते हैं मैग्नेटिक force, यानी कि हम लोग देखते हैं जब हम लोग दो मैग्नेट को थोड़ा पास लाते हैं वो दोनों एक दूसरे से कंटेक्ट नहीं होते हैं फिर भी उनके बीच force अप्लाई होता है तो उसे हम लोग बोल देते हैं मैग्नेटिक force, या फिर वो अपना एग्जाम्पल हो जाएगा नॉन कंटेक्ट force का। वैसे ही अपना नेक्स्ट एग्जाम्पल है electrostatic force and gravitational force. चलिए अपने नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं जो कि है बैलेंस्ड। बैलेंस्ड मीन्स अगर एक ऑब्जेक्ट है जिस पे तो force लग रहा है लेकिन फिर भी वो मोशन में नहीं आ रहा है, तो इसके पीछे का कारण क्या है उसे देखते हैं। तो देखिए हम बात करें यहाँ पे अपना एक ऑब्जेक्ट है जिस पे एक आदमी 10 न्यूटन का force राइट हैंड साइड की ओर लगा रहा है, वही दूसरा आदमी जो 10 न्यूटन का force है वही लेफ्ट हैंड साइड की ओर लगा रहा है। तो अगर हम बात करें इस पे नेट force कितना लगेगा, यानी कि टोटल force कितना लगेगा, तो यहाँ पे देखिए तो ये अपोजिट डायरेक्शन में force लग रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में force लग रहा है और भी सेम लग रहा है। इसका मतलब ये जो अपना ऑब्जेक्ट है ये न्यूट्रल हो जाएगा, यानी कि इस पे जो force लगेगा वो नेट force होगा जीरो, जिसके कारण से इसके बीच जो है कोई भी अपना मोशन नहीं होगा, जिसके कारण ये रेस्ट पोजीशन में ही रहेगा। इसी को हम लोग बोलते हैं बैलेंस्ड। अब बात करते हैं अनबैलेंस्ड के बारे में। तो अनबैलेंस्ड मीन्स क्या हुआ, अगर एक ऑब्जेक्ट है जिस पे एक आदमी 15 न्यूटन का force राइट हैंड साइड की ओर लगा रहा है, वही दूसरा आदमी 10 न्यूटन का force लेफ्ट हैंड साइड की ओर लगा रहा है। अगर हम देखें तो यहाँ पे 15 न्यूटन का force लग रहा है, ठीक है, राइट हैंड साइड की ओर, और इधर 10 न्यूटन का force लग रहा है। तो किधर ऑब्जेक्ट मूव करेगा, राइट हैंड साइड की ओर मूव करेगा। अब बात आती है इस पे जो ऑब्जेक्ट है इस पे नेट force कितना लगेगा, ठीक है, तो, तो इस पे नेट force कितना लगेगा, तो 15 में से 10 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, क्योंकि 10 न्यूटन एंड 10 न्यूटन ये अपने न्यूट्रल हो जाएंगे। बाकी जो अपना 5 न्यूटन का force है ये अपना राइट हैंड साइड की ओर वर्क करेगा, ठीक है, यानी कि इस पे जो force लगेगा वो नेट force रहेगा 5, ठीक है, जिसके कारण से ये अनबैलेंस्ड हो जाएगा, यानी कि दोनों साइड में इक्वल force नहीं लगेंगे, जिसके कारण से ये जो ऑब्जेक्ट है ये मोशन में आ जाएगा और उसी डायरेक्शन में जाएगा जिस डायरेक्शन में ज़्यादा न्यूटन का force लगेगा, ठीक है। तो, तो चलिए अब बात कर लेते हैं pressure के बारे में। तो pressure क्या होता है, force acting at unit area of surface is called pressure, यानी कि किसी भी सरफेस के यूनिट एरिया पे जो force अप्लाई होता है उसी को हम लोग बोलते हैं pressure. हम लोग अक्सर देखे होंगे कि जो अपना नेल होता है उसका आगे वाला पोर्शन किसी भी वॉल में इजीली पेनिट्रेट हो जाता है। इसके पीछे का कारण क्या होता है, जो अपना नेल होता है इसके आगे वाला पोर्शन थोड़ा पॉइंटी होता है, जिसके कारण ये जो यूनिट एरिया होता है वो कम लेता है। यूनिट एरिया कम लेता है तो जो अपना force है वो ज़्यादा अप्लाई होता है, ठीक है ना, जिसके कारण यहाँ पे pressure ज़्यादा लगता है, ठीक है। अभी थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है, लेकिन अभी एक लॉ पढ़ेंगे pressure से रिलेटेड जिसके थ्रू सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। वही अगर हम बात करें तो जो अपना नेल का अपोजिट वाला पोर्शन होता है उसको अगर हम पेनिट्रेट करने की कोशिश करें तो इजीली पेनिट्रेट नहीं हो पाता है, हो सके वो नेल भी ब्रेक हो जाए। तो ऐसा होता क्यों है, जो अपना पीछे वाला पोर्शन होता है नेल का वो वाइडर होता है, ठीक है, जिसके कारण ये जो अपना यूनिट एरिया है वो बढ़ जाता है। यूनिट एरिया बढ़ जाने के कारण pressure लो लगता है, pressure लो लगने के कारण यहाँ पे ये इजीली पेनिट्रेट नहीं हो पाता है, ठीक है। तो चलिए एक यहाँ पे लॉ है जिसको पढ़ते हैं, pressure is equals to force upon area, यानी कि अगर pressure को हमको फाइंड करना है force को एरिया से डिवाइड कर देंगे तो अपना pressure निकल के आ जाएगा, ठीक है। वही अगर हम देखें तो जो अपना pressure होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शन टू एरिया होता है, यानी कि अगर एरिया ज़्यादा रहता है तो pressure क्या लगेगा, कम लगेगा। वही अगर एरिया कम रहता है तो pressure ज़्यादा लगेगा।
जैसे कि हमने नेल में देखा था, उसका जो आगे वाला जो पॉइंट होता है वो थोड़ा पॉइंट ही होता है, ठीक है, जिसके कारण एरिया बहुत कम लेता है। एरिया जब कम लेगा तो हमने क्या देखा है यहाँ पे, जो अपना pressure है वो बढ़ जाएगा, pressure बढ़ेगा तो वो ईजिली पेनिट्रेट हो जाता है, ठीक है। वही अपना पीछे वाला पोर्शन जो होता है नेल का वो थोड़ा वाइडर होता है, जिसके कारण एरिया बढ़ जाता है। एरिया बढ़ जाने के कारण pressure जो है वो लो लगता है, ठीक ना, इसके कारण वो ईजिली पेनिट्रेट नहीं हो पाता है। तो क्या होता है यहाँ पे, जो अपना pressure है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शन टू एरिया होता है, यानी कि एरिया अगर बढ़ेगा तो pressure घटेगा, वही एरिया घटेगा तो pressure बढ़ेगा, ठीक है। वहीं इसका एसआई यूनिट होता है न्यूटन अपन मीटर स्क्वायर, जिसको हम लोग पास्कल भी बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए अब हम लोग एक चीज़ देखते हैं, यहाँ पे हमने शुरू में देखा तो जो अपना नेल का आगे वाला पोर्शन होता है वो ईजिली पेनिट्रेट हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे जो अपना आगे वाला पोर्शन है ये थोड़ा पॉइंटी है, पॉइंटी होने के कारण ये सरफेस पे थोड़ा कम लेस एरिया ले रहा है, ठीक ना। लेस एरिया लेने के कारण यहाँ पे pressure जो है वो बढ़ जा रहा है, ठीक है। जितना कम एरिया रहेगा pressure उतना ज़्यादा होगा, ठीक है। इसीलिए जो अपना नेल होता है उसको अगर हम आगे की पोर्शन को अगर पेनिट्रेट करें तो ईजिली पेनिट्रेट हो जाता है। लेकिन वही बात करें यहाँ पे पीछे का पोर्शन को तो पेनिट्रेट नहीं होगा, क्योंकि इसका जो एरिया है वो पीछे का वो बढ़ जाता है, जिसके कारण यहाँ पे pressure है वो घट जाता है। एरिया बढ़ेगा तो pressure घटेगा, हमने देखा है, ठीक है। एक चीज़ का और एग्जांपल ले लेते हैं। हमने देखा होगा कि जो अपना एक्स होता है उसका आगे वाला पोर्शन थोड़ा शार्प होता है। शार्प क्यों बनाया जाता है? क्योंकि ये इजीली किसी भी चीज़ को कट कर सके। तो इजीली कब कट करेगा? जब इसका pressure ज़्यादा होगा। Pressure कब ज़्यादा होगा? जब इसका आगे वाला पोर्शन का एरिया कम होगा, ठीक है ना। तो देखिए इसका जो आगे वाला पोर्शन है इसको शार्प बनाया जाता है, जिसके कारण ये जो एरिया लेता है वो कम लेता है। किसी भी सरफेस पे जब इसे रखिएगा तो उस पर कम एरिया लेगा, कम एरिया लेगा, जिसके कारण जो अपना सरफेस है उस पर ज़्यादा pressure अप्लाई होगा, जिसके कारण ये इजीली किसी भी चीज़ को कट कर पाएगा। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा है तो कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा, और हाँ लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर रख दीजिएगा ताकि आने वाले से वीडियो नोटिफिकेशन आप सबसे पहले पहुंच जाए। मैं तब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।